ये question के 2017 में आया है, इसको करने से पहले में suggestion आया है, आप प्लीस division operator वाला वीडियो देखिए, मैंने उसका link description में डाल दूँगा, so, देखी इसमें क्या करें, CR table है, उसके अंदर student name और course name की बन है, CR table के अंदर student name और course name में कुछ data इंदर लिया है, student name is equal to SA, on CR, हम उनको select करेंगे, और project कर लेंगे course name को, तो course name आज़ेगा, SA related, course name क्या आज़ेगा, CA, CB और CC, तो हम लिख लेते है, course name will be CA, CB and CC, okay, हाँ, अब क्या कहा रहे है, इसको T1 में डाल दिया, मतलब, वही assignment operator है, T1 में डालने का मतलब क्या होगा, कि यह पूरी query आप replace कर सकते हैं, T1 से, और ultimately T2 के अंदर क्या डाल रहे है, CR divide T1, मतलब, यह as it is, division में डाल रहे हैं, CR के साथ, और पूछ रहे है number of rows in T2, T2 में rows कितनी होगी, that is very simple, बिल्पुल division करना, आपको कुछ नहीं करना, तो CR table में हम देखेंगे, कि course name CA, CB, CC के साथ कौन-कौन link है, तो पहले हमने SA को pick किया, CA, CB, CC के साथ link है, तो ultimately answer में SA आएगा, तो answer में पहले देखो क्या कि आएगे, student name course name था, यहां पर इस course name था, finally हमारे पास student name ही answer में आएगा, तो कौन-कौन से student name आएगे, जो in CA, CB, CC, तीनों के साथ link होगे, वो सारे student name हमारे पास आ जाएगे, तो एक-एक करके देख लेते हैं कौन-कौन से हैं, पहला SA आएगा, क्योंकि SA, CA, CB, CC के साथ link है, अच्छा अगला देखो, SB, CB, CC के साथ है, CA के साथ नहीं, छोड़ो तो SC, CA, CB, CC के साथ link है, तो SCB आएगा, then SD, CA, CB, CC link है, एक्स्टा कुस भी होता है, मैं आपको बार को लगता हूँ, उस्योंको फर्ग में पढ़ता है, एक्स्टा जितना मर्जी हो जाए, सिरफ आपको CA, CB, CC से देखना था, SDB आएगा, then SE को देखनें के तो CA, CB, CD के साथ link है, SE is linked with CD, CA and CB, SD नहीं आएगा, sorry, SE नहीं आएगा, युकि CA, CD, CA, CB के साथ link है, और SF, CA, CB, CC देखना था link है, तो SF साथ आगरेना, okay, तो ultimately हमारे पास 4 rows आएगा, you can say 4 doubles answer में आएगा, okay, so answer is 4.